Hello dear students, you are welcome to my channel Education Simplified by OCDC. This is Vinod Kumar Garg. और इस वीडियो में आप जानेंगे rh factor के बारे में, जिसके बेसिस के ऊपर हम अपने ब्लड ग्रुप्स को ब्लड ग्रुप पॉजिटिव या नेगेटिव बोलते हैं, कैटेगराइज करते हैं। तो ये rh factor सबसे पहले डिस्कवर किया था लैंडस्टीनर एंड वीनर ने 1940 में। They found another antigen on the RBC of man which was also found in the rhesus monkey. तभी इसको हम rh factor बोलते हैं क्योंकि ये रशियस मंकी में भी पाया जाता है। About 85% Indian population possess this factor, so this is called Rh positive population, whereas the remaining 15% without it is called Rh negative population. Okay, तो RH जो नेम पड़ा है वो मैंने जैसे अभी बताया आपको रशियस मंकी के नेम से पड़ा है। और जो इसका inheritance है rh factor का, that is due to dominant gene capital R which code for the synthesis of Rh antigen, and Rh negative person are homozygous for the recessive gene small r. So इस इमेज में आप देख पा रहे हैं कि होमोजाइगस RH पॉजिटिव फादर का क्रॉस अगर होमोजाइगस RH नेगेटिव मदर के साथ होता है तो जो पनेट स्क्वायर के अंदर हमारे पास चार प्रोबेबल कॉम्बिनेशन बनते हैं वो चारों ही ये इंडिकेट करते हैं कि चारों के चारों RH पॉजिटिव होंगे। ओके, तो ये आपने याद रखना है, RH पॉजिटिव फादर का क्रॉस RH नेगेटिव मदर के साथ होगा तो सभी बच्चे RH पॉजिटिव होंगे। और दूसरे क्रॉस में आप देख पा रहे हैं हेट्रोजाइगस RH पॉजिटिव फादर को हेट्रोजाइगस RH पॉजिटिव मदर के साथ क्रॉस करवाया है, तो यहाँ पे जो रेशो आ रही है दैट इज़ मेंडेलियन रेशो, जिसमें हमारे पास तीन बच्चे RH पॉजिटिव होंगे और एक जो है RH नेगेटिव होगा। तो 25% हमारे पास प्रोबेबिलिटी RH नेगेटिव की और 75 है RH पॉजिटिव की। Okay, so this was all about rh factor, क्या होता है ये और कैसे ये इसका हम प्रोबेबिलिटी निकाल सकते हैं। ठीक है, तो नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे rh factor के एक डिसऑर्डर की जिसका नेम है erythroblastosis foetalis. सो तब तक चैनल के साथ जुड़े रहिए, keep watching, thanks a lot.